वेलकम फैंट्स हमारे चैनल में आपका एक पर फिर से स्वागत है इस वीडियो में हम बात करेंगे जिंदल वर्ल्ड वाइड लेम्टेड कंपनी के बारे में यह जो कंपनी है टेक्स्टाइल सेक्टर की कंपनी है और 307 कंपनी जो है उसमें इसका जो रैंक है इसमें इसका अचा है कापी अच्छी कंपनी है और बात करते हैं इसका इनलाइसिस के बारे में 306 कंपनी में इस Васाल को चापनी सीरे मातलब 2010 के अंदर इस company का जो share था जो share के दाम थे केवल आप जानकर हैरान हो जाएंगे 20 रूपे था तो आज के टेम में इस company का share का दाम है 60 रूपे चल रहा है और highest risk का जो performance है 180 रूपे तक इस company के share जा सकते हैं काफी अच्छे हैं और पहले बार ऐसी situation आई है कि इस company के जो share है उपर की तरफ जाने के अनुमान है क्योंकि जो इसकी लगाता रबड़त आप देख सकते हैं बाउंड वीक से पहले इसका जो performance था 23 रूपे से बढ़कर इसने highest जो achieve किया था 65 रूपे तक इसने highest इंटर डे में achieve किया है काफी अच्छे है इसके जो सामने तो जो सेर रहते हैं वह साट से सो के बीच में ही रहते हैं जाता नहीं चलते हैं पहली बार इसने जो 160 और 80 के बीच में जो targeted चेव किया था उस समय काफी अच्छा performance था इस company का अब हम बात करते है टेक्निकल आइनालाइस की बात में देखिए बुलीस की तरह बढ़ रहा है और नूट्रल भी आसपास ही है वह सबता है नीचे की तरफ आ जाए या उपर की तरफ आ जाए यह तो आने वाला कल ही बताएगा अब बात करते हैं इसके ट्रैक्टिवस के बारे हम है जिसकी वज़े से सेर के दाव नीचे की तरफ है इसकी जो नैट सेल है पूरे साल की 470 क्रोड के आसपास है जो अच्छी खासी कंपनी के लिए होनी चाहिए अब बात करते हैं इसका योगदान एक परसेंट भी नहीं रहा है जीरो पॉइंट एट टू परसेंट सेंटर म 10 क्रोड रुपे है और पी रेशियो देखें आपके सामने है पी रेशियो से 37.83 है जब इस कंपनी का जो हाई स्कोर था 160 के बीच में इसका पी रेशियो सो के सो से करीब कर पार कर गया था लेकिन आज 77 पर बात करते हैं इसके प्रोमोर्टर से 62 के आसपास हैं इसके नियू अच्छी है जो इस कंपनी के जो सेर है साट और 180 के बीच में रह सकते हैं काफी अच्छी है यह था अनलाइस जिन्दल वर्ड वाइड लिम्टेड का इदि आपको जानकारी अच्छी लगी है और आने वाली वीडियो आप देखना चाहते हैं चैनल को सब्सकाइब कर लेज कर दो